पाटंकर चोक के बालसुदार ग्रुह से भागे छे नापा लिग तीन दिरों से नाखपूर और गोंदिया में आधक बचा रहे थे। पाटंकर चोक सेद बालसुदार ग्रुह से छे नापा लिग फरार हो गये थे। इसके बालसुदार ग्रुह से भागने के पाट चोपिश दिसमबर को नापा लिग ने बचाश नकर में मारपीट करकर एक आटो चालों को लूट लिया था। हमला कर दिया। पलिस कर्मियों से मारपीट कर उनके वहन को फोर डाला। और यहां से फरार होने के बाद बुदवार सुपार ट्रेन से नापपूर पहुचे। इसके बाद तीन-तीन के समों में अलग-अलग रवाना वे। एक समों रात आट बचे सिद्धापड़ी परिसर पहुचा। इटर्निटी मॉल के पीछे से मार पर उन्होंने एक किनर को जक्मी करके लूट लिया। किनर के एक्टिवा पी छिन दी। परिसर में गच्ट लगा रहे सिद्धापड़ी थाने के पियसाय विनो तिवारी अपने साथियों के साथ वहां से गुजरे। किनर ने तिवारी को घटना की जानकारी दी। तिवारी और उनके साथी ने पीछा कर नाबालिक को पकड़ने का प्रयास किया। ऐसी दुरान एक नाबालिक ने चाकू निकाल कर प्लिस दल पर हमला कर दिया। उसे पकड़ने के प्रयास में सिपाई सुशांत वाडिया पुष्टाश पर पता चला कि तीन लड़कों ने उनकी टूविलर चेंडी है इसी को लेके उसको गाड़ी में बिठा के उसको पर गए डिपी रोल पर पहां पे वह लड़की मीले ने इसलिए उनको डूनने के लिए हमारी पुरी टीम गाड़ी के साथ जब पेट्रोलिंग क कारण उन्होंने हर्मला करने के कोशिश की इसी चीना चप्टी में उनके उनके साथ जो तीन लड़की ते उनमें से दो तो भाग गए लेकिन उनमें से एक लड़का नाबालिक लड़का हमारे हाथ मिल गया और उनको पुष्टाच उसको लेकिन जब पुलिस्टेशन में पुष्टाच करने के आद पात पता चला कि कपिल नंकर पुलिस्टेशन में जो गुना रजिस्टर हुआ है बालगुरों से छे नाबालिक लड़के भाग गये थे उनी के टीम में से ये लड़के थे ये 25 तारिक तक नागपुर में थे और 26 तारिक को गोंदिया गये और क आली सुबह वो शाड़े आठ नौ बजे नागपुर पहुचेते नागपुर पहुचने के बाद छे लोगों में से तीन तीन डिवाइड हो गये और उनी में से वो तीनों ने वो एक नाकिनर के गाड़ी किछीना चप्टी का काम किया था इंट्रोंगेशन के दर्मान ये तो बी पता चला था कि यहां से जो जाने से पहले वहां से भाग जब वालगुरों से वो निकले थे उन्होंने टूविलर की भी चूरी की थी शानतिनगर और पाटंकर चोके दम्मान और एक आटो वाला का मोबाइल और आटो भी चूराके ले गये थे ये इंफॉर्मेशन क्यामरा परसन अकिलेश भारतवाश के साथ अभिशेक पांसी के रिपूर